हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। ठीक है, तो आपकी क्लास है BSc first year, paper first पढ़ रहे थे, क्लास है आपकी फाइव, क्लास है आपकी फाइव। ठीक है, ठीक है, हमने आपको क्या बताया, मैंने इससे पहले आपको बताया था कि किसी समुच्चय का संघ कैसे निकालते हैं, किसी समुच्चय का सर्वनिष्ठ कैसे निकालते हैं, और आज हम पढ़ेंगे समुच्चयों का अंतर। समुच्चयों का अंतर का मतलब क्या हुआ कि अगर आपको दो समुच्चय दे रखे हों, यदि दो अरिक्त समुच्चय ए तथा बी दिए हुए हों, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब हमको क्या है, समुच्चय को घटाना है, यानी एक समुच्चय में से दूसरे को घटाना है। जैसे हम किसी नंबर को घटाते हैं, फाइव में से थ्री जाएंगे तो टू बचते हैं, ऐसी समुच्चयों को कैसे घटाया जाता है वो बताएंगे। ठीक है, तो ये हो गया, यदि दो अरिक्त समुच्चय ए तथा बी दिए हुए हों तो, तो ए माइनस बी बराबर Z such that, sorry, X such that, ऐसे एक्स आएंगे जो ए में तो क्या कर रहे हो, ए में तो हों और X does not belongs to B, यानी ए माइनस बी में ऐसे एक्स आएंगे, यानी ऐसे नंबर आएंगे या ऐसे अवयव आएंगे जो ए में तो होंगे लेकिन बी में नहीं होंगे। इसका मतलब ए माइनस बी होता है, यानी ऐसे अवयव लेंगे कि बी के जितने भी अवयव होंगे उनको इसमें से हटा देंगे हम। कैसे, उदाहरण की बात करें हम, उदाहरण क्या होता है, जैसे आपको कोई समुच्चय दे रखा है एक दो तीन चार और पाँच, और बी दे रखा है आपको तीन चार और पाँच, और आपको क्या निकालना है, ए माइनस बी निकालना है। तो ए माइनस बी कैसे निकालेंगे, देखो सबसे इजी सिंपल मेथड मैं आपको बता रहा हूँ कि जो बी के अवयव होंगे, जो ए में बी के अवयव होंगे उनको हटा दो। यानी देखो अब बी में कौन कौन से अवयव आ रहे थे, तीन चार पाँच आ रहे हैं, यानी इसमें से हम तीन चार पाँच हटा देंगे तो बचेगा क्या हमारे पास, एक और दो। तो ये क्या हो गया हमारे पास, ए कॉम ए माइनस बी हो गया। अगला उदाहरण, जैसे एस आपको दे रखा है टू चार पाँच, अ, four, अ, two four five six, और डी आपको कोई समुच्चय दे रखा है, वो दे रखा है फोर, और आपसे पूछ ले कि एस माइनस डी क्या होगा, तो मैंने क्या बताया था, जिसको घटा रहे हैं उसमें जितने अवयव आ रहे हैं उनको हटा दो ऊपर वाले में से। तो इसको मैं से हटा दूंगा चार को, तो क्या बचेगा मेरे पास, टू, टू बचेगा, फाइव बचेगा और सिक्स बचेगा। तो ये क्या हो गया हमारे पास, दो समुच्चयों का अंतर हो गया। ठीक है, इसको बोलते हैं दो समुच्चयों का अंतर। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए आगे देखते हैं। अब समुच्चयों का अंतर के पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे पूरक समुच्चय क्या होते हैं। ये आपको इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा दिया जाता है, लेकिन मैं थोड़ा बेस के लिए बता रहा हूँ कि अगर आप भूल गए हों, काफ़ी टाइम हो गया, तो इसलिए आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे हम जब थ्योरम पढ़ेंगे या प्रमेय पढ़ेंगे उनमें ये चीज़ें बहुत काम आएंगी। ठीक है, देखिए कैसे। अब हम पढ़ेंगे पूरक समुच्चय।
पूरक समुच्चय, ये क्या होता है? पूरक समुच्चय का मतलब होता है कि किसी भी समुच्चय में, किसी पूरक समुच्चय का मतलब होता है अगर आपको कोई समुच्चय दिया हुआ हो तो यदि उसमें से हम सारे अवयव हटा दें, उस समुच्चय के सारे अवयव हटा दें। जैसे परिभाषा की बात करें, उदाहरण से समझ में आएगा और परिभाषा से समझ में आएगा। देखो, यदि कोई अरिक्त समुच्चय ए दिया हुआ है तो पूरक समुच्चय, तो समुच्चय को ए डैश या ए सी से व्यक्त करते हैं। और पूरक समुच्चय क्या होगा कि ए डैश और ए सी बराबर क्या होगा, एक्स, ऐसे एक्स आएंगे जो किस में नहीं हो, ए में नहीं हो, उनको बोलते हैं हम पूरक समुच्चय। जैसे उदाहरण की बात करें हम, जैसे आपको ए दे रखा है ए बी सी डी, ठीक है, अगर आपको ए बी सी डी दे रखा है और मुझे ए कॉम्प्लीमेंट निकालना है, यानी ए सी निकालना है, ए डैश निकालना है, या तो ए सी लिखो या ए डैश लिखो। इसका मतलब क्या होता है कि जितने भी अवयव ए में आ रहे हैं उनको हटा देंगे। अब देखो इसमें चार अवयव आ रहे हैं, इनको सबको हटा देंगे तो कोई भी अवयव नहीं बचेगा, यानी फाइव अवयव आएगा हमारे पास। ठीक है, ये होता है हमारे पास पूरक समुच्चय, यानी सारे अवयव को हटा देंगे हम तो वो बच जाएगा हमारे पास पूरक समुच्चय। एक दूसरी परिभाषा भी होती है इसकी कि अगर ए डैश और ए कॉम्प्लीमेंट ये दे रखा है तो इसकी भाषा क्या होती है, you minus ए। ये आपको पहले भी बताया था मैंने, एक परिभाषा ये भी होती है कि यू में से ए के अवयव को हटा दो। यू कौन सा होता है हमारे पास, सार्वत्रिक समुच्चय। अगर यू में से सारे अवयव को हम हटा देंगे ए वाले, उस समुच्चय के सारे अवयव हटा देंगे तो वो क्या निकल के आ जाता है, एक सी या ए डैश। ये क्या होता है हमारे पास, पूरक समुच्चय होता है। ठीक है, जैसे उदाहरण की और बात करें हम, और उदाहरण की बात करें तो देखो कैसे होगा। और उदाहरण की बात करें, अगर और उदाहरण की बात करें हम तो देखिए कैसे होगा।
जैसे मान के चलिए आपको यू दे रखा है एक दो तीन और ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, अनंत तक जा रहा है, और आपको दे रखा है ए बराबर, ए बराबर दे रखा है एक दो तीन चार और बी बराबर दे रखा है आपको three four five six seven दे रखा है। और आपसे पूछे कि ए डैश निकालना है, पहला क्वेश्चन आपसे ए डैश का पूछा है, दूसरा क्वेश्चन निकालना है बी डैश निकालना है। तो ए डैश क्या होता है हमें पता है, you minus ए होता है, ठीक है। यू कितना दे रखा है हमारे पास, एक दो तीन चार और ये अनंत तक जा रहा है, माइनस ए क्या होता है हमारे पास, एक दो तीन चार दे रखा है, एक दो तीन चार। अगर मैं इसमें से हटाऊंगा तो मैंने बताया था अंतर एक तरह से ही है, दो समुच्चयों का अंतर, ये भी एक समुच्चय है वो भी एक समुच्चय है। और मैंने क्या बताया था, अगर दो समुच्चयों का आपको अंतर निकालना हो तो इस वाले अवयव को इनमें से हटा देंगे सबको, तो ये एक दो तीन चार हट जाएंगे हमारे पास, तो हमारे पास क्या बचेगा सिर्फ, देखो एक दो तीन चार तो हट गए, कहाँ से स्टार्ट होगा, पाँच छः सात एंड फिर तक, यानी ये क्या हो गया हमारे पास ए डैश निकल के आ गया। ये क्या हो गया हमारे पास ए डैश निकल के आ गया। अगर आपको बी डैश निकालना है तो बी डैश क्या होगा, एक दो तीन चार माइनस तीन चार पाँच छः और सात, ये दे रखा है आपको, ठीक है। अगर आपको we dash निकालना है तो मैंने क्या बताया था कि वी के सारे अवयव को हटा दो, यानी तीन से लेकर सात तक के अवयव इसमें हट जाएंगे। तो कौन से बनेंगे, एक दो तीन चार, सॉरी तीन चार भी हटेगा, तो एक तो एक दो रहेगा, तीन चार, तीन से लेकर सात तक हट जाएंगे। कौन सा आएगा इसके बाद हमारे पास, आठ नौ दस एंड अनंत तक। तो ये क्या हो गया हमारे पास, बी डैश हो गया। इसको बोलते हैं पूरक समुच्चय निकालना, सॉरी इसको बोलते हैं पूरक समुच्चय निकालना, ठीक है। पूरक समुच्चय के आपको दो एग्जाम्पल दे दिए हैं मैंने। ये होता है पूरक समुच्चय। पूरक समुच्चय का मतलब होता है किसी समुच्चय का अंतर निकालना, ठीक है। डायरेक्ट इसको अंतर निकालना भी बोल सकते हैं हम, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे कि एक नियम होता है द मार्गन नियम, इसको हम क्या करेंगे, प्रमेय है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आती है, तो इसको अच्छे से समझना। इसको हम प्रूफ करेंगे, इसका प्रूफ ही तुम्हारे पेपर में आता है, प्रमेय ही आती है इसकी, और इसको सिद्ध भी करना होता है, ठीक है। तो दी मॉर्गन नियम क्या कहता है, देखो द मॉर्गन नियम क्या कहता है, द मॉर्गन नियम क्या होता है, देखिए हेडिंग है द मॉर्गन नियम। अब ये नाम कहाँ से आया, ये द मार्गन नियम, यानी मार्गन क्या थे, एक मैथमेटिशियंस थे, उनके नाम पे इस प्रमेय को रखा गया है क्योंकि उन्होंने इसको निकाला था, ठीक है। तो इन्होंने दो ब-, बताई थी, दो चीज़ें बताई थी। वो क्या बताई थी कि ए इंटरसेक्शन बी करो यानी दो समुच्चयों का क्या निकालो, सर्वनिष्ठ निकालो, फिर उनका पूरक ले लो, वो किसके बराबर होगा, ए पूरक यूनियन बी पूरक। एक तो उन्होंने ये दिया था, ठीक है, या फिर ऐसे लिख सकते हैं इस चीज़ को, मुझे पता है कि पूरक को दो चीज़ से दिखाते हैं तो डैश से दिखाओ, या तो मैं पेपर में ऐसे पूछा जा सकता है कि ए सर्वनिष्ठ बी का पूरक बराबर किसके होगा, ए पूरक के यूनियन बी पूरक है। एक तो उन्होंने ये दिया था। दूसरा स्टेटमेंट उन्होंने जो कथन दिया था वो दिया था कि या तो ए तुम संघ निकालो दो समुच्चयों का, फिर उनका पूरक लो, वो किसके बराबर होगा, ए पूरक यूनियन इंटर सर्वनिष्ठ बी पूरक, या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब देखो थोड़ा सा इसमें क्या करते हैं, मेजर करते हैं, नोटिस करते हैं क्या क्या डिफरेंस आ रहा है इसमें, क्या अंतर आया है। देखो अगर मैं किसी दो समुच्चयों का सर्वनिष्ठ निकाल रहा हूँ, फिर उसका पूरक निकाल रहा हूँ, तो क्या हो रहा है हमारे पास कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सर्वनिष्ठ की जगह क्या आ रहा है, संघ आ रहा है, यानी दो पूरक समुच्चयों का संघ आ रहा है, यानी यहाँ से क्या हो, उल्टा हो गया साइन, ठीक है, यहाँ पे भी क्या उल्टा हो गया, तो ये हमारे पास टोटल कह रहा है, ठीक है। तो मैं आपको इसको प्रूफ करके दिखाऊंगा, इसका सिद्ध करके दिखाऊंगा, ये आप खुद सेल्फ करके देखना, कोई प्रॉब्लम आए तो पूछ लेना। पहले मैं इसका बता रहा हूँ, ठीक है, इसका प्रूफ कैसे होगा, देखिए इसका प्रूफ बता रहा हूँ, सिद्ध कैसे करते हैं इसको। देखिए इसका लेते हैं पहले, है ना, तो प्रूफ लिखते हैं। ये दोनों एक ही चीज़ है, या तो वो ऐसे पूछेगा या ऐसे पूछेगा, दोनों एक ही चीज़ है, अलग-अलग नहीं है, दोनों को अलग-अलग मत समझ लेना। पेपर में या तो सी दे देगा और डैश दे देगा, मैं इसको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने मान के चला, देखो <clears throat> अब हमें पता है कि ए सर्वनिष्ठ का मतलब क्या होता है, कोई अवयव आया होगा इनमें, ठीक है। तो मान के ले लिया कोई एक्स है, वो इस, इसमें आ रहा है, कोई अवयव है जो इसमें आ रहा है, एक्स मान लिया उस अवयव को मैंने, ठीक है। अब मुझे पता है कि अगर पूरक समुच्चय है तो इसकी परिभाषा क्या कहती है, ए सी क्या होता है, you minus ए होता है, ऑब्वियसली होता है। अगर मैं बात करूं अब ये ए, ए सी की परिभाषा क्या कहती है, you minus ए होता है। अगर ए सर्वनिष्ठ बी सी है तो इसका मतलब क्या होगा, you minus ए सर्वनिष्ठ बी, इस हिसाब से परिभाषा से यही होगा। तो इसकी जगह क्या लिख सकता हूँ मैं, ये चीज़ लिख सकता हूँ। तो यानी एक्स किस में बिलोंग करेगा, you minus ए सर्वनिष्ठ बी में, ये लिख दिया मैंने। अब हमें पता है कि ये किसकी परिभाषा होती है, दो समुच्चयों के अंतर की। अब दो समुच्चयों का अंतर क्या कहता है, अगर मैंने आपको बताया था कि ए माइनस बी है, उसकी परिभाषा क्या बताई थी कि दोनों में ऐसे एक्स आएंगे, इसमें जो ए में तो होंगे लेकिन बी में नहीं होंगे, यही परिभाषा बताई थी मैंने, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, अगर ये चीज़ आई है तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स जो होगा, जो एक्स होगा वो यू में तो होगा लेकिन X does not belongs to A सर्वनिष्ठ बी। यहाँ से हो गया, कैसे हुआ देखो, मुझे पता है इसकी जगह मैंने क्या ये परिभाषा क्या कहती है, ए पूरक की you minus ए होता है, इसकी जगह मैंने ये परिभाषा यूज़ कर ली। उसके बाद हमें पता है कि you minus ए क्या होता है, अंतर होता है। अंतर की परिभाषा क्या कहती है कि एक्स ऐसा इसमें बिलोंग कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स इसमें आ रहा होगा, इसमें नहीं आ रहा होगा। वही चीज़ मैंने लिख दी, यानी एक्स you में तो आ रहा है लेकिन एक्स इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा। अब देखो इसको तो ऐसे ही रहने दो, एक्स बिलोंग्स टू you को, इसको लेकिन रहने दो। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ कि सर्वनिष्ठ है। सर्वनिष्ठ क्या होता है, सर्वनिष्ठ का मतलब होता है कि ऐसे अवयव जो दोनों में कॉमन आ रहे होंगे वही सर्वनिष्ठ में आते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, अगर ए, ए सर्वनिष्ठ ए और बी में नहीं आ रहा है, इसका मतलब यानी एक्स ना तो ए में आ रहा है, X does not belongs to A, यानी ना तो एक्स ए में आ रहा है और एक्स बी में भी नहीं आ रहा। सर्वनिष्ठ का मतलब यही तो होता है कि सर्वनिष्ठ में अगर यहाँ पे बिलोंग होता है, मान के चलो X belongs to A intersection B होता, तो इसका मतलब क्या होता है कि एक्स ए में भी आया होगा, बी में भी आया, तो तभी तो इन दोनों में तो दोनों में से एक्स आया है, दोनों में कॉमन आया होगा एक्स। लेकिन अगर डज not belongs to है, डज not belongs to है यानी उसमें नहीं आ रहा है, तो उसका मतलब ना तो वो ए में आया होगा ना ही बी में आया होगा। अब इसको पहले तो इसके साथ ले लेंगे, फिर इसको इसके साथ ले लेंगे। तो पहले एक्स को यू के साथ, लेकिन X does not belongs to A, ठीक है। फिर क्या करेंगे हम, स्टेटमेंट बिटा रहा हूँ मैं, फिर क्या करेंगे हम, ठीक है, फिर क्या कर लिया, X does not belongs to A और एक्स, फिर क्या लिखेंगे हम, एक बार यू को ए के साथ ले लिया और एक्स बिलोंग्स टू you है लेकिन X does not belongs to B. ये आगे समझ में, यहाँ से आई ये चीज़ कि अगर एक्स ए सर्वनिष्ठ बी में नहीं आ रहा तो इसका मतलब क्या हुआ, ना तो एक्स ए में आ रहा होगा और ना ही एक्स बी में आ रहा होगा। तो यानी एक बार यू को तो ए के साथ ले लिया, एक बार यू को बी के साथ ले लिया। देखो एक बार ए को ए के साथ ले लिया, बी के साथ ले लिया। अब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर एक्स बिलोंग्स टू you है लेकिन X does not belongs to A है, इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि एक्स कहाँ पे करेगा, you minus ए में, यही परिभाषा होती है you minus ए में, ठीक है, ये हो गया you minus ए, ठीक है। ऐसे ही अगर एक्स you में आ रहा है लेकिन बी में नहीं आ रहा तो इसका मतलब क्या हुआ, एक्स you minus B हो जाएगा। अंतर की परिभाषा ये कहती है कि एक समुच्चय में आएगा दूसरे में नहीं आएगा, ये हिसाब से हो गया। उसके बाद इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो, ठीक है, उसके बाद क्या लिख सकते हैं हम कि अगर इसमें नहीं आ रहा, इसका मतलब क्या होता है हमारे पास, इसकी परिभाषा क्या कहती है, you minus इसकी परिभाषा होती है ए सी की, ठीक है, और, और चल रहा है यहाँ पे, और ये किसकी परिभाषा हो जाएगी, X belongs to B C. अब देखो और आ रहा है, हिंदी में लिख देता हूँ, और आ रहा है, और का मतलब होता है संघ, ठीक है, यानी x belongs to A C union x union B C, और आ रहा है बीच में, और का मतलब ये लगा दिया मैंने, तो यानी x belongs to A C union B C, एक पार्ट तो प्रूफ हो गया, ठीक है। कभी भी अगर किसी प्रमेय का हम प्रमेय को प्रूफ करते हैं यानी को सिद्ध करते हैं तो हमें दोनों साइड से प्रूफ करना होता है। तो मैंने क्या किया था, पहले से इस वाले पार्ट में लिया, अब मैं उस वाले पार्ट में लूँगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास, एक पार्ट तो हमारे पास क्या हो गया, सिद्ध हो गया कि अगर x belongs to किस में कर रहा है, A C union B C में, ठीक है। अब दूसरा पार्ट लूँगा मैं, दूसरा पार्ट क्या कहता था, दूसरा पार्ट ये कह रहा है कि ये पर, देखो ये दिया था उसने कि ए इंटरसेक्शन बी सी बराबर A C union B C, तो इस वाले को तो मैंने सिद्ध कर दिया, यानी पहले यहाँ से एलिमेंट लिया था, इस वाले भाग में आ गया, अब इस वाले भाग को लूँगा, इस वाले भाग में पहुँचूँगा कैसे, देखो अब क्या करूँगा, एक्स किस में से लूँगा, ए सी यूनियन बी सी में से, ठीक है। अब यूनियन आ रहा है यानी संघ आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा, संघ की परिभाषा कहती है कि एक्स अगर संघ में आया है तो यानी एक्स ए सी में भी होगा और एक्स बी सी में भी होगा। संघ यही तो कहता है कि या संघ का मतलब क्या होता है, अगर दो समुच्चय आपको दे रखे हों और उनका संघ निकालना है तो संघ में क्या होता है, हम सारे अवयव को ले लेते हैं, यानी या तो वो ए में रहा होगा या बी में रहा होगा, वो तो अगर दोनों में होता तो वो सर्वनिष्ठ बन जाता, लेकिन अब यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ, या तो वो एक्स ए में से आया, ए सी में से आया होगा या एक्स बी सी में से आया होगा। इसकी परिभाषा क्या कहती है, x belongs to U minus A और x belongs to U minus B, ये अंतर की परिभाषा होती है, ठीक है। आगे देखिए, यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब देखो ये क्या हो गया, <clears throat> ये क्या हो गया, यहाँ से अब इस वाली चीज़ को ले रहा हूँ, यानी ये कह रहा है कि x belongs to U minus A है, तो अंतर की परिभाषा क्या कहती है कि एक्स यू में तो होगा लेकिन x does not belongs to A. अगर मैं x belongs to ये हो गया यहाँ से, अब you minus B की परिभाषा क्या कहेगी कि x belongs to you में तो होगा लेकिन x does not belongs to क्या होगा, बी, ये होगा, ठीक है। अब देखो यू तो सब में दोनों में कॉमन आ रहा है तो इनको तो ऐसे ही ले लेते हैं, क्योंकि हमें क्या सिद्ध करना है कि A complement union B complement, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। उसमें जाना है ए यू, ए इंटरसेक्शन में जाना है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स यू में तो है लेकिन एक्स ना तो ए में है, ए में है और, और एक्स ना ही बी में है, सॉरी एक्स ना ही किसमें है, बी में है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स यू में तो है लेकिन एक्स ना ही ए में है, इंटरसेक्शन यानी संग, क्योंकि दोनों में ही नहीं है, तो यानी इसका मतलब क्या होगा, दोनों में ही नहीं होगा तो क्या आएगा, सर्वनिष्ठ आएगा। ये आ गया ए इंटरसेक्शन बी। उसके बाद क्या हो जाएगा कि एक्स यू में है, लेकिन का मतलब क्या होता है, माइनस ए सर्वनिष्ठ बी में नहीं है। इसकी परिभाषा क्या कहेगी कि ए इंटरसेक्शन बी और सी, ठीक है। तो यानी दोनों में आ गया, तो इसका हम कह सकते हैं कि ए इंटर ए कॉम्प्ली ए सर्वनिष्ठ बी का सी बराबर होगा किसके, ए सी के यूनियन बी सी के। ये हमारे पास क्या हो गया, सिद्ध हो गया। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, हमने किया क्या है कि हमारे को, ठीक है, ये उसको उतार लेना, मैं दोबारा स्टेटमेंट लिख रहा हूँ, कथन लिख रहा हूँ, फिर हम बताएँगे कैसे क्या हुआ है, ठीक है। तो ये कह रहा है, ये इसने स्टेटमेंट दिया था कि ए का सर्वनिष्ठ निकाल के उसका क्या लो, पूरक लो, वो किसके बराबर होगा, ए पूरक के संग बी पूरक के। तो मैंने कैसे इसको बताया कि देखो कभी भी अगर ऐसी चीज़ आपको सिद्ध करने को आ जाए तो इसमें क्या होता है, पहले आप इस पार्ट को प्रूफ लेके, इस पार्ट में से अवयव लेके, इस भाग में से अवयव लेके यहाँ पहुँचेंगे, फिर इस भाग में से अवयव लेके यहाँ पहुँचेंगे, तब हम किसी चीज़ को बराबर कह सकते हैं। अगर आप सोच रहे हो कि मैं सिर्फ इस भाग में से अवयव लेके कह, अगर ये चीज़ आ गई मेरे पास, यहाँ पे आ गया तो हम कह दूँगा सिद्ध हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हमें दोनों भाग में से क्या लेना होता है, अवयव लेना होता है, फिर दोनों को एक दूसरे में दिखाना होता है, ठीक है। तो मैंने क्या किया था, पहले एक्स इसमें से लिया, कोई अवयव आया होगा उसमें, कोई अवयव होगा, इसमें से लिया मैंने। अब मुझे पता है कि कॉम्प्लीमेंट है यानी पूरक है, उसकी परिभाषा क्या होती है, you minus ए होती है, यानी you minus A intersection B होता है। फिर उस हिसाब से फर्दर प्रोसेस हम करते चले गए। देखो सबसे मेन होती है परिभाषा है। अगर आपको परिभाषा आती होगी तो आप प्रमेय सिद्ध कर सकते हो, अगर आपको परिभाषा नहीं आती होंगी तो आप प्रमेय सिद्ध नहीं कर सकते। इसलिए मैं आपको हर चीज़ की क्या लिखाता हूँ, परिभाषा लिखाता हूँ। परिभाषा बहुत ज़रूरी है, आपको परिभाषा आनी चाहिए तो ही आप प्रमेय सिद्ध कर सकते हो। अगर आप परिभाषा नहीं सीखोगे या नहीं समझोगे तो आप प्रमेय सिद्ध नहीं कर सकते हो। आपने देखा कि पूरी प्रमेय में हमारे हर जगह परिभाषा ही काम आ रही थी, अंतर की और पूरक समुच्चय की, अंतर समुच्चय की और पूरक समुच्चय की परिभाषा ही हमारे क्या आ रही थी, काम आ रही थी। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये हमारे पास क्या हो गया, द मॉर्गन नियम हो गया, ठीक है। ये तो मैंने सिद्ध करवा दिया। दूसरा पार्ट क्या कहा था इसने कि ए संग बी का पूरक किसके बराबर होता है, ए पूरक के सर्वनिष्ठ बी पूरक के। ये आपको सिद्ध करना है, ठीक है। इसको सिद्ध करके देखना, परिभाषा देखना पहले और इसी मेथड से सिद्ध करना जो मैंने करवाया है। बस वहाँ पे फर्क किसका आएगा, साइन का फर्क आएगा, यानी चिन्हों का फर्क आएगा। यहाँ पे सर्वनिष्ठ था, यहाँ यूनियन हो गया, यहाँ पे यूनियन था, यहाँ सर्वनिष्ठ हो गया। तो इसको करके देखना और कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे से पूछ लेना, ठीक है। करके जरूर देखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पेपर में आती है। आप देखोगे हर दो तीन साल में एक बार ये रिपीट होती है, ये मॉर्गन दी द मॉर्गन नियम, ठीक है।
ये होता है हमारे पास दो सम, नियम बता दिया मैं, द मार्गा नियम, ये क्या है, प्रमेय होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कर लेना याद से, ठीक है। अब आता है हमारे पास नई हेडिंग आती है, दो समुच्चयों का सममित अंतर। दो समुच्चयों का सममित अंतर कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो हेडिंग डाल रहा हूं मैं, हेडिंग डालता हूं, दो समुच्चयों का सममित अंतर, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, दो समुच्चयों का सममित अंतर क्या कहलाता है। देखिए क्या होता है सममित समुच्चय। मैं पहले परिभाषा लिखाता हूं। माना ए तथा बी दो समुच्चय हैं, ए तथा बी के, ए तथा बी के सममित अंतर को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है। कैसे किया जाता है, देखो इसको परिभाषित करने का तरीका होता है A plus B is equals to A minus B union B minus A. अब देखो होता क्या है, क्या परिभाषा लिखाई गई है ये, अरे यार शिट, ठीक है। ये हमारे पास क्या हो गया, किसी दो समुच्चयों का सममित अंतर हो गया, ठीक है। अब क्या हुआ इसमें, देखिए, देखो सममित अंतर को पहले तो इससे दिखाते हैं, ठीक है, इससे दिखाते हैं सममित अंतर को, ठीक है, प्लस में गोलाकार दिया। इसकी परिभाषा क्या कहती है, A minus B union B minus A, ये अंतर हो गया, दो समुच्चयों का क्या हो गया, अंतर हो गया। मैं आपको बता चुका हूँ अंतर क्या होता है, तो मैं सीधा उदाहरण की बात करता हूँ। उदाहरण क्या होता है, देखो उदाहरण की अगर हम बात करें तो जैसे आपको कोई ए समुच्चय दे रखा है, एक दो तीन चार पाँच छः, और बी दे रखा है आपको, ये ऐसे करो सात आठ नौ दस, और बी दे रखा है आपको minus one zero one two three से लेके बारह तक, और आपसे पूछ रहा है ए प्लस बी निकालना है। तो देखो ए प्लस बी क्या होता है, A minus B union B minus A, ये होता है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ए माइनस बी निकालूंगा, ए माइनस बी निकालूंगा। ए माइनस बी क्या होता है हमारे पास कि देखो मैंने क्या बताया था, इस वाले समुच्चय में से इस वाले के सारे अवयव को हटा देंगे, ठीक है। देखो बारह तक तो इसमें आया नहीं है, तो बारह दस तक आया है, ठीक है। तो और यानी देखो एक तो क्या हट जाएगा, एक दो तीन से लेकर दस तक हट जाएंगे, एक से लेकर दस तक हट जाएंगे और बाकी अवयव आएंगे। देखो माइनस वन था, माइनस वन आएगा, जीरो आएगा। अब एक से लेके और दस तक तो हट गए, तो बचा कौन सा मेरे पास, ग्यारह और बारह। क्या आएगा हमारे पास, ये ए माइनस बी आया। ए माइनस बी कैसे निकाला मैंने कि इसके जितने भी अवयव थे वो इसमें से हट जाएंगे। अब इसमें देखो कौन कौन से अवयव थे, एक से लेकर दस तक अवयव ऐसे थे जो इसमें आ रहे थे, बाकी अवयव तो इसके खुद के अलग हैं, तो वो अवयव तो आएंगे ही आएंगे, माइनस वन और जीरो, और बाकी क्या आएंगे इसको हटने के बाद जो आएगा ग्यारह बारह आ जाएगा। ऐसी बी माइनस ए निकालूंगा, ठीक है, नहीं सॉरी माइनस वन और जीरो नहीं आएगा, इसके तो क्या आएगा, फाइव आएगा सिर्फ। क्यों? क्योंकि देखो सारे अवयव हट गए इसमें से, इसमें से हटाने थे, इसके तो सारे हट गए, तो ये आएगा फाइव, यानी एक भी अवयव नहीं आएगा इसमें। तो ये हो जाएगा हमारे पास फाइव। क्यों हुआ फाइव, ठीक है, कैसे हुआ कि देखो मैंने क्या कहा था कि इसके सारे अवयव इसमें से हटेंगे। अब इसमें तो हमारे पास कौन ए माइनस बी करना था, यानी ऐसे अवयव हटाने थे जो बी इसमें बी में आ रहे थे, इस वाले अवयव के जो बी में भी आ रहे हैं। अब हम बताएं एक से लेकर दस तक इसमें आ रहे थे, इन सबको हटा दो तो फाइव आ जाएगा। बी माइनस ए निकालूंगा, यानी इसमें से इसको हटा दूंगा तो माइनस वन जीरो और बाकी हटके क्या आ जाएगा हमारे पास ग्यारह और बारह। तो ये क्या हो गया हमारे पास, बी माइनस ए हो गया। अब मुझे क्या निकालना था, संमित अंतर निकालना था। संमित अंतर क्या कहता है, संमित अंतर कहता है कि भाई ए प्लस बी निकालो, कब, कि ए माइनस बी करो और यूनियन बी माइनस ए करो, ठीक है। तो ए माइनस बी क्या था मेरे पास, फाइव, और यूनियन बाकी क्या था, माइनस वन जीरो इलेवन और ट्वेल्व। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, यूनियन करूंगा तो वही अवयव आ जाएंगे, ये वाले सारे अवयव आएंगे जीरो इलेवन और ट्वेल्व। तो ये क्या हो गया हमारे पास, ए माइनस, ये क्या हो गया, दो समुच्चयों का सम्मित अंतर, ठीक है। ये होता है दो समुच्चयों का सम्मित अंतर, ठीक है। तो यहाँ तक मैं आज को, हम कल पढ़ेंगे कि मूलभूत गुणन क्या होता है, फंडामेंटल प्रोडक्ट क्या होता है दो समुच्चयों का, इसके कुछ प्रॉपर्टीज गुणधर्मी देखेंगे, वो हम कल देखेंगे, ठीक है। आज की क्लास में यहीं खत्म करता हूँ, थोड़ा डिस्टर्बेंस रहा है आज थोड़ा सा फ़ोन की वजह से, कल से आपको नहीं आएगा डिस्टर्बेंस। Okay, thank you.